जय माता दी, जय माँ कामाख्या, माँ भगवती जगत जननी आद्य शक्ति भवानी, आह्लादिनी शक्ति, कष्ट निवारिणी, दुख निवारिणी, महिषासुर मर्दिनी, चंडमुंड नाशिनी, सिंह वाहिनी, क्लेश नाशिनी, पाप नाशिनी, दुरितापहारिणी, शत्रु संग विदारिणी, आप सबको सुखी रखे, स्वस्थ रखे, प्रसन्न रखे। दुर्गति नाशिनी दुर्गा जय जय, काल विनाशिनी काली जय जय, उमा रमा ब्रह्माणी जय जय, सीता राधा रुक्मणी जय जय। देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल, जो कोई भी गद्दी लगाता हो, पवन जिसके शरीर में आती हो, किसी की भी गद्दी लगाते हो, चाहे देवी की लगाते हो, देवता की लगाते हो, किसी भी रूप में कोई भी पवन आती हो, बिना भोग के कोई भी शक्ति काम नहीं करती है। ये अवश्य ध्यान रख ले सभी जने। जिन जिन के यहाँ पे पवन आती है, जो गद्दी लगाते हैं या जो चौकी लगाते हैं, उन सबसे मेरा विनम्र निवेदन है कि किसी भी खतरे में पड़ने के पहले इस बात का अवश्य ध्यान रख लें कि आप चाहे जितना परोपकार करें, जिसके लिए भी परोपकार कर रहे हो, उससे बोलो कि भैया हमारी शक्ति को ये भोग लगता है, आपको ये भोग लाना पड़ेगा, क्योंकि बिना भोग दिए कोई भी शक्ति कार्य नहीं करती है। और यदि वो कार्य कर रही है बिना भोग के, तो वो अल्टीमेटली उसी व्यक्ति से, उसी भोपे से, उसी पंडित से, उसी पंडा से वह वसूलती है। और फिर बाद में ये पंडा और भगत लोग, भोपा लोग कष्ट में आते हैं और फिर कहते हैं साहब हमारे यहाँ ये हो रहा, वो हो रहा, हमारी शक्ति ने रक्षा नहीं की। समझ गए होंगे आप मेरी बात को शायद, कि कोई भी पंडा हो, कोई भी भगत हो, कोई भी पुजारी हो, कोई भी भोपा हो या कोई भी झाड़ हो, जिसके यहाँ कोई भी शक्ति आती हो पवन के रूप में, चाहे वो भैरव जी के रूप में आती हो, चाहे वो हनुमान जी के रूप में आती हो, चाहे वो पितृ देवता के रूप में आती हो, या फिर देवी रूप में आती हो, सात्विक रूप में या तामसिक रूप में, किसी भी रूप में आती हो, कोई भी शक्ति जब कार्य करती है तो वो नोट डाउन करती जाती है, लिखती जाती है कि उसने कितने काम किस किस के किए हैं। और यदि उसे भोग पर्याप्त नहीं मिलता है तो वह उस घोड़े को ही खाने लगती है, उस भोपे को ही कष्ट देने लग जाती है, उस भगत को ही कष्ट देने लग जाती जो ये काम करता है।
उस शक्ति से काम कराता है। तो उन सब भोपा लोगों से, उन सब पवन जिनके शरीर में आती, उन पंडाओं से, उन पुजारियों से, या उन सब भोपा लोगों से, उन सब झाड़ से, चाहे चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो, सबसे मेरा विनम्र निवेदन है कि बिना भोग के कोई भी शक्ति नहीं चलती है। इसलिए जो जिसका भी काम करें उनसे भोग अवश्य ले ले जो लगता हो। जय माता दी, जय मां कामाख्या। और बहुत से लोग जो चलाते हैं, चौकी चलाते हैं, मूठ चलाते हैं, किसी के यहाँ विवाह का बंधन करने के लिए चौकी भेज दी जाती है, कोई प्रेत चलाता है, कोई माता मसानी चलाता है, कोई माता मदानन चलाता है, कोई आसो मेहरानी चलाता है, कोई शमशान काली चलाता है, कोई मसान काली चलाता है, या फिर कोई कलुआ वीर चलाता है। किसी को भी चलाए जाए, किसी को भी भेजा जाए, बिना भोग के वो शक्ति नहीं जाती है। इसके लिए व्यक्ति को पैसा खर्च करना पड़ता है। और आप सोचोगे कि फ्री में काम हो जाए तो फ्री में काम नहीं होता है। और जो व्यक्ति फ्री में काम करता है उसके घर में दरिद्रता बनी रहती है, उसके घर में कष्ट बना रहता है, उसके यहाँ क्लेश बना रहता है, उसके यहाँ पर भयंकर से भयंकर कष्ट की प्राप्ति होती रहती है। जय माता दी।